ओम नमः शिवाय जय मातादी नमस्कार दोस्तों पूज्य गुरुदेव के आशीरवात से आज हम बताएंगे अश्टमी और नवमी को लेकर जो आप लोग कनफ्यूजन में बने हुए हैं कि नवमी कब मनाई और दस्वी कब मनाई आज हम आपका कनफ्यूजन दूर करने वा तो ध्यान से आज का वीडियो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है तो साल दो हजार चौबीस में शारदी नवरात्री तीन अक्टूबर से प्रारंभ हो चुके हैं और उमीद करते हैं कि आप सभी ने इन नवरात्रों में माता के नाम का जैकारा करते हुए मा का आशीरवात जरूर लिया होगा मनो कामनाओं को पूर्ण करने वाली माता के नौ अलग अलग स्वरूपों की पूजा विधी विधान के साथ धूम धाम से की होगी अब धीरे धीरे से आप सभी को नवरात्री की अश्टमी और नवमी को लेकर कन्फ्यूजन बना हुआ आप सभी को बताएं कि इस बार नवरात्री की अश्टमी कब है और नवमी कब है गुरुजी कहते हैं कि अश्टमी के दिन कन्या पूजन और नवमी के दिन कन्या भोजन का महत्व होता है तो ऐसी में आप सभी को कन्या पूजन कब करना है और कन्या भोजन कब करना है तो ध अलश में डली हुई सामगरी होती है जैसे कि सिक्का हल्दी की गांठ और ज्वारे का क्या करना है सब कुछ आपको आज के खास वीडियो में प्राप्त होगा गुरुजी ने कहा कि पूरा अंत तक वीडियो देखेगा आपको पूरी जानकारी दी जाएगी अधूरी जानकार लेने की कोशिश ना करें अधूरा ग्यान हमेशा घातक होता है तो अगर आप सच में माता की पूजा पाठ करने का फल प्राप्त करना चाहते हैं तो अंत तक वीडियो को देखिए और वीडियो में अश्टमी नवमी के जो बारे में बताया गया है उनके साथ साथ माता की उपायों को भी बताया गया है उनको भी जरूर से करेगा और वीडियो को आगे देखने से पहले आप सभी से निवेदन करना चाहूंगा कि आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा भोले के भक्तों आप सभी को आने वाले दशहरा की हा शेश जानकारी को संजा करूंगा वीडियो को देखने के बाद आपका कोई भी संशय मन में नहीं रहेगा जरा ध्यान से सुनियेगा भोले के भक्तों दस अक्टूबर को अश्टमी का प्रारंभ दोपहर बारह बजे से होगा और यहीं पर यह अश्टमी समाप्थ होगी ग्यारह अक्टूबर को दोपहर में बारह बज कर साथ मिनट पर ऐसे में जो लोग अश्टमी करते हैं यानि कि कन्या पूजन का जो दिन है मासिक दुरगा की अश्टमी का वरत जो है उन्हें कब करना है तो जो भी अश्टमी सूर्योदय के साथ में होती है वही रियल में मान एक घंटे के लिए भी सूर्योदय काल अगर आपको प्राप्त हो जाता है तो वही वरत के लिए पूजा पाठ के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है। प्योदय काल की अश्टमी के अनुसार ही करते हैं जो की 11 अक्टूबर 2024 दिन शुक्रवार को होगी। अब आपको समझ आया की अश्टमी 11 अक्टूबर को है। कन्या का पूजन अश्टमी के दिन किया जाता है अश्टमी के दिन कन्या पूजन करें और जिनके यहां नवमी के दिन कन्या पूजन होता है वह नवमी के दिन करें अपने यहां की रीती रिवाज का पालन करते हुए ही करें अब आपके प्रश्ण होते हैं अश्टमी कैसे मन तो देखिए अश्टमी नवमी यह दो तिथियां अपने परिवार की परंपराओं के अनुसार मनाई जाती है जैसे आपके परिवार में हो साल दो हजार चौबीस में शुक्रवार को अश्टमी मनाई जाएगी और नवमी का देखिए शारदिय नवरात्री की नवमी तिथी ग्यारह अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर साथ मिनट पर समाप्त हो रही है, तो ग्यारह अक्टूबर को दोपहर दस बजे से सूर्योदैकाल में नवमी हमें प्राप्त हो रही है, तो बारह अक्टूबर को शनिवार के दिन अगर आप चाहे तो बारह अक्टूबर को नवमी को ही हवन कन्या पूजन किया जाएगा 12 अक्टूबर को भी कर सकती है और 11 अक्टूबर को नौमी और अश्टमी दोनों तिथि मनाई जा सकती है लेकिन दोपेहर के बाद नवमी लग जाएगी वैसे भी नवरात्री में रात्री का महत्व होता है तो नवमी तिथि की रात्री हमें प्राप्त हो रही है ग्यारह अक्टूबर को। जिस दिन शुक्रवार का दिन है और मा सिद्धिदात्री की विशेश पूजा होगी ग्यारह अक्टूबर शुक्रवार की रात्री में होगी इस बात का आपको ध्यान रखना। लेकिन सुर्योदय कालीन नवमी हम में प्राप्त होगी बारह कटूबर को अब आपका यह कंफीजन दूर हो गया होगा कई लोग दस्वी में कञ्डं करते हैं दस्वी में हवं करते हैं नवरातरिक अ तो बारह अक्टूबर को भी कर सकते हैं वैसे ग्यारह अक्टूबर को अश्टमी नवमी आप दोनों मान सकते हैं अगर आपके यहां अश्टमी का पूजन होता है तो आप ग्यारह अक्टूबर को दोपहर से पहले कन्या पूजन हवन इत्यादी कर लीजिए और जिनके यहां नवमी मनाई जाती है यानि की नवमी को कन्या पूजन होता है वह 11 अक्टूबर को दोपहर के बाद कन्या पूजन हवन इत्यादी कर सकते हैं अगर आप ऐसे में नहीं करना चाहते तो 12 अक्टूबर को कर ले नवमी तिथी रहेगी 12 अक्टूबर को 10.30 बजे तक आप अपनी इच्छा के अनुसार देख लीजिए अब विजया दश्मी और दशहरा कब है आपके मन में यह प्रश्न आ रहा होगा तो बारह अक्टूबर दो हजार चौबीस को शनिवार के दिन दशहरा है इसी दिन रावन का दहन होगा अब बात करते हैं कलश विसर्जन की तो कलश विसर्जन दश्मी को किया जाएगा पूरे नौ दिन के बाद जैसे के आप नवरात्री के पूरे नौ दिन की पूजा करेंगे और उसके बाद नवरात्री का वरत का पारण करेंगे कलश विसर्जन के लिए आप लोगों के प्रश्ण है कि अश्टमी होती है या अश्टमी के दिन कन्या का पूजन होता है उसे दिन करें तो सबसे उत्तम जानकारी गुरुजी के अनुसार बताता हूँ कन्या पूजन हवन इत्यादी आप अपने परिवार की रीति रिवाज के अनुसार करें और जिस दिन होता है कलश का विसरजन यानि कि जिस दिन माता की चौकी हटाई जाएगी उसे दिन कलश विसरजन होगा साथी अखंड दीपक वगेरा हम दस्वी तिथी के दिन ही हटाते हैं ऐसे में जो देवी भागवत पुरान है उसमें माम दुर्गा की प्रतिपदा तिथी से लेकर नवमी तिथी तक धर्ती पर वास करने की बात कही गई है क्योंकि माता अपने लोक को चली जाती है तो ऐसे में चौकी आप नहीं रखेंगे पूजा उसी प्रकार करेंगे जैसे आप अब तक करते आ रहे हैं मां सिध्धिदात्री की पूजा करने के बाद हम लोक चौकी हटाते हैं तो इस तरह से आप अपनी पूजा में माता की कृपा को प्राप्त करके संपूर्ण पूजा का फल प्राप्त कर सकते हैं अगर आप आपकी पूजा को सिध्धि प पूर्ण होती हैं माता के नौ स्वरूपों की पूजा नवमी तिथी पर समाप्थ होती है इसी लिए माता सिद्धिदात्री की पूजा करना अनिवार्य होता है माता की चौकी कन्या पूजन कर लीजिए हवन कर लीजिए उसके बाद ही हटाए या फिर आपके घर का जो नियम होता है उसी के अनुसार हटाए अब जब तक माता की नवमी तिथी है तब तक आप दीपक जलते रहे कलश का विसरजन 12 अक्टूबर शनिवार को करें बहुत से लोग कहेंगे कि अब शनिवार के दिन माता की विदाई नहीं करते तो ऐसा नहीं है माता की विदाई से ज्याद महत्व नवमी तिथी हमें प्राप्त हो रही है जो कलश विसरजन के लिए 12 अक्टूबर को नवमी तिथी प्राप्त हो रही है इसलिए कलश का विसरजन 12 अक्टूबर को करेंगे जो शनिवार के दिन सुभह 8 बजे से लेकर 10 बजे के बीच में कर सकते हैं Colors विसर्जन आप सभी सुबह सूर्योदय के साथ और सूर्यस्थ होने से पहले करें अगर आपके घर में ऐसा होता है कि दशमी तिथी के दिन गलत विसर्जन करना है तो आप अपने घर की परंपरा के अनुसार करें अंतिम दिन कलश का विसर्जन करके नवरात्री व्रत का पारण करना है उससे पहले माता के नाम का जाप अगर आप कर पाए तो जरूर करें और माता की पूजा सामगरी को विसर्जित ना करें उसे बचाकर अगली नवरात्री तक रखें और इस दिन कन्याओं को उनकी मनपसंद चीज देख कर उनका आशीरवाद प्राप्त करें और अगर आपकी विशेश मनोकामना है तो माता के मंदिर में जाकर हरी चूडी का दान करें माता को सिंगार की सामग्रियां समर्पित करके किसी भी सुहागिन स्त्री या ब्राह्मन की पत्नी को यह सामग्री समर्पित करें इस तरह से माता रानी प्रसन्न होती हैं नवरात्री की पूजा समाप्त होने पर विधी विधान से विसर्जन करें फिर माँ भगवती के नौ रूपों का ध्यान करके कलश की पूजा कर धूप दीप जलाकर मूर्ति का विसरजन करे। नौ दिन में की गई व्रत की पूजा, पुन्य सभी प्राप्त होता है और अपनी गलतियों के लिए क्षमा जरूर मांगे। और माता के मंत्र हीम किलीम चामुंडाय विछे। अब कलेश के उपर रखे नारियल को धीरे से उठाकर नारियल को लाल चुनरी में बांध कर अपने घर में रख दे या अपनी माता बहनों को दे। नारियल को जल में प्रभावित कवी ना करे। कुछ लोग मंदिर में रखते हैं तो कुछ लोग कन्या पूजन में प्रसाद स्वरूप में बांट देते हैं। आपके घर का जो नियम है वैसे ही आप उसका पालन करें। अगर आप मंदिर में रखना चाहते तो रख सकते हैं अन्यता हमारे यहां पर गुरु जी कहते हैं तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। अब कलर्स में जो आम के पत्ते हैं या अशोक के जो भी है और जो जल है उसका छिड़काव उन पत्तों से पूरे घर में करने से घर में सुख शान्ती और माता का आशीरवाद और घर की बरकत होती है तो जल का छिड़काव करें और सभी बुरी शक्तियों को घर से बाहर करें वैसे तो घर में माता की नौ दिन जो जोती जली है उसे आपके घर में कोई बुरी शक्ति नहीं रही होगी फिर भी आप इन पत्तों से जल का छिड़काव पूरे घर में करें अब कलश का सबसे सुन्दर उपाए पहले रसोई घर में ज जल को न रखें जो भी जल बचा है उसको तुलसी के पौधे में नहीं डाले किसी अन्य पौधे में डाल दें माता की पूजा में तुलसी पत्र नहीं चढ़ाये जाते हैं इसलिए हमने जो कलश की पूजा की है कलर्स के अंदर जल रखा हुआ है मा भगवती के नाम से हमने स्थापना किया इस जल को तुलसी के पौधे में नहीं डालना चाहिए इसे किसी अन्य पौधे में डाल सकते हैं अगर आपने मिट्टी के कलश का प्रयोग किया है तो कलश का जो जल है वह सुख ही गया होगा तो उसका छिड़काव आप नहीं कर पाएंगे तो जो सामगरी डाली है उसे सबसे पहले जैसे कि सिक्का है तिजोरी में रख दे उसे ऐसा करने से धन का अभाव नहीं रहता ऐसा करने पर माता प्रसंन होती है और लक्ष्मी का वास घर में होता है और घर में दिन दुना रात चौ गुना धन बढ़ता है बरकत होती है अनावश्यक का विसर्जन कर दें, लॉंग सुपारी हल्दी की गांट, सब का विसर्जन करते किसी पवित्र व्रिक्ष के नीचे गढधा खोद कर भी दबा दें, यह सम माने जाते हैं और थोड़े से ज्वारे निकाल कर अपनी तिजोरी या पर्स में रख दे, कभी कोई समस्या नहीं आत इन ज्वारों का दर्शन करने से पूरे साल भर आपकी तिजोरी में रखे रहते हैं, तो आपको धनलाब होता है, मादुरगा की कृपा बनी रहती है, थोड़े थोड़े प्रसाद रूप में बांट दे, कभी भी चाकू और कैंची से इनको ना काटे, उंगलियों से आराम से उनको निकाल ले, दो दो पत्तों का सेवन, पूरे घर के परिवार के सदस्य करें, गौशाला हो या गौव माता को आप उसमें जाकर मिला दे, पवित्र व्रिक्ष के नीचे, पीपल बर्गद या बेल के नीचे, अवल के नीचे कलश स्थापना में अपनी जो मिट्टी की चौकी से हटाई है, उनको भी थोड़ा सा अपने धन रखने वाले स्थान पर रखें और चावल के डिब्बे में डाल दे, इन में से थोड़ा-थोड़ा करके प्रति दिन आप खा सकते हैं, नारियल के उपर की जो चुनरी है, उसे अपने घर की तिजोरी में या अपने घर की मंदिर में रखें, तो इस तरीके से आप जो है माता की कृपा को प्राप्त कर सकते हैं, अब चलिए, कुछ विशेश उपाए, कोई जानते हैं, जो माता के निमित्त किये जाते हैं, जो कुछ जय गुरु देव हमेशा बताते हैं, अगर आपके घर में बहुत आठ माला बनाएं, यानि एक सो आठ फूल की लॉंग लेकर उसकी माला लाल धागे से बनाकर माता के मंदिर में मा को समर्पित करने से मनवानचित इच्छा पूर्ण होती है, मान लीजिए, कोई कार्य सफल नहीं हो रहा, तो नवरात्री के अंतिम दिन एक ही रंग के पूर्तियों को संतान नहीं है, वे लोग माता के सामने हाथ जोड़ कर अपनी इच्छा जाहिर करें और प्रार्थना करें कि अगले जब नवरात्री आए, तब तक मां उनको फल प्राप्त कर देगी, विशेश मनों कामनाओं की पूर्ति के लिए माता को घर से विदा करते समय माता से मन ही मन में कुछ अपनी इच्छाओं को बोल दें, वह जरूर से पूर्ण हो जाती है, अब कई लोग यूट्यूब पर कई तरह के उपाय बताते हैं, परंतु जो उपाय कुछ गुरुदेव द्वारा बताये गए हैं, वही जानकारियां, वही सत्य आप तक पह परिवार का हिस्सा बना सकते हैं, अपना बना सकते हैं, बस आपको एक लाइक और सब्सक्राइब करना है, तो नीचे लाल कलर का बटन है, उसे दबा कर ब्लैक कर दीजिए, और कमेंट में जो भी आपके मन में प्रश्न हो, जो भी आप गुरुजी से पूछना चाहते हैं, उसे लिख दीजिए, आपको उसका उत्तर दिया तो वीडियो के माध्यम से दिया जाएगा, या आपके कमेंट के रिपलाई में जरूर बता दिया जाएगा, भोले नात की कृपा से आपके जीवन में हर समस्या का समाधान हो, और आपका जीवन मंगल मै हो, किसी कामना के सा हम विदा लेते हैं और आप से मिलेंगे एक और प्यारी सी नई वीडियो में